नमस्कार, नौतपा का आज दूसरा दिन, लेकिन नो टेंशन, क्योंकि 20 साल में नहीं तपा 43 डिग्री तक ही चढ़ा तापमान। आपको बता दें कि नौतपा वैसे इस अवधि की मान्यता अनुसार गर्मी सीजन का सबसे गर्म दिन माना जाता है, लेकिन छत्तीसगढ़ में स्थिति हमेशा विपरीत रहती है। इसका अंदाजा इसी से लगा सकते हैं कि वर्ष 2003 से लेकर 2022 तक 20 साल में एक बार भी नौतपा पर लू के हालात नहीं बने हैं, यानी औसतन पारा 45 डिग्री तो दूर 44 पर भी नहीं पहुंचा। औसतन तापमान 42 से 43 डिग्री के आसपास ही रहा। इस दौरान कई साल 25 से 2 जून के बीच बारिश भी दर्ज की गई। इस बार भी ऐसा ही अनुमान मौसम विभाग द्वारा लगाया गया है। रोहिणी नक्षत्र में सूर्य के प्रवेश करते ही गुरुवार को नौतपा की शुरुआत हो गई है। मौसम वैज्ञानिक एचपी चंद्रा ने बताया कि जब दिन का तापमान 45 डिग्री या उससे अधिक हो या सामान्य से 4 से 5 डिग्री अधिक हो तो लू चलना माना जाता है, लेकिन नौतपा में कभी ऐसे हालात नहीं बने हैं। इस बार भी पारा 44 डिग्री से कम ही रहने का अनुमान लगाया गया है। 2 जून तक लू के आसार नहीं है। नौतपा में स्थिति विपरीत क्यों रहती है, इसको लेकर मौसम वैज्ञानिकों से चर्चा की गई तो कई तथ्य सामने आए, जिसके कारण नौतपा में मौसम बदलता है और बारिश होती है। जानिए आखिर नौतपा में क्यों बदल जाता है मौसम। मौसम वैज्ञानिक एचपी चंद्रा ने बताया कि भले ही छत्तीसगढ़ में मानसून जून के दूसरे सप्ताह में दस्तक देती है, लेकिन देश के कई हिस्सों में 16 मई से ही प्री मानसून या कहे कि मानसून बादल सक्रिय हो जाते हैं। इसी के साथ बारिश का दौर शुरू हो जाता है, जिसके प्रभाव से मानसूनी सिस्टम बनते हैं। जैसे अभी पश्चिमी विक्षोभ और द्रोणिका सक्रिय है। अरब सागर से नमी युक्त हवा ज्यादा मात्रा में आएगी तो बारिश की संभावना बढ़ जाएगी। मानसून एक दो दिन के अंदर अंडमान में प्रवेश करेगा, यानी नौतपा में ही, जिसके असर से यहां बारिश की संभावना बढ़ जाएगी। अनुमान है कि इस बार नौतपा में 42 डिग्री से कम रहेगा पारा। बता दें कि बुधवार को अधिकतम तापमान 41 डिग्री और न्यूनतम तापमान 28 डिग्री रहा। मौसम विभाग का अनुमान है कि इस बार नौतपा यानी 25 मई से 2 जून के बीच अधिकतम तापमान 42 डिग्री से कम रहेगा। धूप के बीच बादल छाए रहेंगे और 27 मई से बौछारें पड़ सकती है। 27 व 28 मई को अधिकतम तापमान उनतालीस डिग्री के आसपास रहने का अनुमान लगाया गया है, जबकि इससे पहले व बाद में तापमान 40 डिग्री या इससे ज्यादा रहेगा। नौतपा अवधि में पिछले 20 साल में से 10 साल में दिन का तापमान 43 डिग्री से ज्यादा रहा, लेकिन बारिश भी दर्ज की गई। तापमान में गिरावट के साथ बारिश शुरू हो जाता है। इसे लेकर मान्यता और मौसम विभाग का तर्क। अर्जुंदा के पंडित मिथिलेश शर्मा ने बताया कि हिंदू पंचांग में मान्यता है कि सूर्य जब रोहिणी नक्षत्र में प्रवेश करता है तो नौतपा शुरू हो जाता है। सूर्य 15 दिन रोहिणी नक्षत्र में रहता है। शुरुआती 9 दिन अच्छी गर्मी पड़ती है। मान्यता है कि अगर नौतपा में अच्छी तपन हुई तो बारिश भी अच्छी होगी। दूसरी ओर मौसम वैज्ञानिक मानते हैं कि नौतपा के दौरान सूर्य व पृथ्वी के बीच दूरी सबसे कम होती है। इस वजह से सूर्य की किरणें सीधे पृथ्वी पर पड़ती है, इसलिए अधिक गर्मी पड़ती है। लेकिन नौतपा में पिछले कई सालों का ट्रेंड है कि बौछारें भी पड़ती है।